कैसे आप लोग और आज जो मैं अन्बॉक्स करने वाला हूं यहां पर आप लोग के सामने तो वह यह है लीफ के हैटफोन जो की वायर और ब्लुटूथ दोनों से कनेक्ट होता है यह आप लोग इसको एज ब्लुटूथ रिवाइस भी कनेक्ट कर सकते हो और साथ ले आप लो रिव्यू और अन्बॉक्सिंग में आपको दिखाऊंगा इसके अंदर आप लोग क्या मिलेगा वीडियो को स्टाट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए चोटा सा है मुझे लास्ट में कमेंट करके जरूर पताना कि आप लोग को यह अन्बॉक्सिंग कैसी ल लूँगा और इसमें यहां पर एक स्टिकर लगा हुआ था जिसमें की बिल था तो वह मैंने निकल दिया है तो चलो इसको उपन करते हैं तो यहां पर लिफ की ब्रैंडिंग है और यहां पर एड़फोन की फोटो है और यहां पर लिखा है स्टिबेंस स्ट्स यहां पर यहां पर वार्लेस एड़फोन अगरें की हाँ आपको lahar और यहां पर हो रहाए जिसे आप लोग अपने मोबैल से वाईर थू गणक कर सकते हो्थ हां फरी लिफ की ब्रैंडिंग एक लिए इसका इंस्ट्रेक्शन दिया हुआ है यहां पर वालुम अगरा बटन से उसके इंस्ट्रेक्शन है और यहां पर आपके पास कोड जैसे की warranty registration के लिए आप लोगों को यह QR QR स्कान करना होगा या फिर अब वेबसाइट पर भी जा सकते वारेंटी registration के लिए तो चलिए इसको अन्बक्स करते हैं तो चलिए इसकी इसी ब्रेक करते हैं फटा-फट से झुक्त बॉक्स में और कुछ नहीं है और यह आपको मिलती एक चार्जिंग केबल कि इसके साथ में आपको एक ऑक्स केबल मिलती है कि अपने हैटफोन्स में लगा कि आप लोग वाइट फोन्स का वी मजड़ा ले सकते हो तो चलिए इसको रखेस साइड में और साथ में आपको एक USB केबल मिलती है इससे आप लोग चार्ज कर सकते हो तो गाइस यह कोड़ है जिसको आप लोग अपने 50% आपको यूज कर सकते हो स्कैन करके फॉर्म फिल करना होगा इसके बाद में आपको यहां पर steps for dual pairing troubleshoot यहां पर कुछ ग्यान की बातें जैसे कि आप लोग देख सकते हैं और यह वारेंटी registration card आप लोग इसको scan करके भी warranty registration करा सकते हो तो इसको निकालते हैं हम लोग इसको रखेंगे साइड में तो यहां पर आपको लीव की branding मिलेगी material plastic का है और यहां पर भी और यहां पर जो material लगा हुआ है वो काफी soft है आप लोग देख सकते हैं आपके head के हिसाब से आप लोग adjust कर सकते हो इसको और यहां पर इसका model है यह left वाला है यह right वाला है और इसी के साथ में आप लोग को यहां पर button देखने के लिए मिल जाएंगे यह backward यह प्ले पॉज और कर सकते हैं headphones को और यहां पर आपकी जो लगेगी जैसा कि आप लोग लगा सकते हैं इसमें और अपने मोबाइल में तो आप लोग का वाइड फॉन चालो हो जाएगा बेल कॉलिटी अच्छी है और लुक में भी काफी अच्छा है और यह काफी ज़्यादा light weight है इसके जो sponge ह काफी ज़्यादा soft है तो आपको यहां पर मिलेगा एक बार प्रेस करना है यहां पर आपको ब्लू लाइट दिख रही होगी अंदर तो अब यह पैरिंग के लिए स्टार्ट हो गया है तो चलिए इसके साथ में एक टेस्टिंग करते हैं तो वाट्सप गाइस अभी जो मैं लिए विडियो को आड़ियो दे रहा हूं ज़ी माइक डिस्कने करके रखा हूए तो आप लोग को मुझे यह कमेंट करके बताया है कि आप लोगको यह आवाज में कितना ज़्यादा डिफरेंस एकनिकले मिल रहा है तो चलिए अभी मैं अपने माइक पर शिफ्ट करता हू तो आप लोग मुझे नीचे कॉमेंट करके बता सकते हो कॉमेंट जरूर कीज़ेगा काफी मेनत करके मैं वीडियो बनाता हूं तो प्लीज लाइक कर देना इस वीडियो को इत्तु सा तो बटन होता है लाइक का तो लाइक कर दो यार अभी आप लोगों के लिए मैं ऐसी दालने वाला हूं तो वीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को साथ में बैल आकोन को आल पर डाल देना ताकि आपको मेरी एक भी वीडियो की नॉटिफिकरेशन मिस ना हो चलिए मैं मिलूंगा आप लोगों को नई वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाए